नमस्कार दर्शक मित्रों, आज के वीडियो में टीन के प्रोडक्ट बनाने वाली एक Micro cap कंपनी के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी डेयरी कंपनी Amul भी इस कंपनी में 25% का हिस्सा रखती है। तो वीडियो में हम इस कंपनी के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे, कंपनी के बिजनेस के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, कंपनी के प्रोडक्ट प्रोफाइल के बारे में चर्चा करेंगे और वीडियो के अंत में आने वाले समय के अंदर इस कंपनी के लिए कहां-कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले शेयर के बारे में बेसिक जानकारी प्राप्त करते हैं। तकरीबन 190 करोड़ के साइज की बहुत ही छोटी कंपनी है। इक्कीस सौ रुपये शेयर का भाव है और 18 के पी पे कंपनी करंटली ट्रेड कर रही है। बहुत ही छोटा शेयर कैपिटल है, 1 करोड़ का, फेस वैल्यू 10 है, मतलब कि मार्केट में सिर्फ 10 लाख जितने ही शेयर है, जिसमें से प्रमोटर के पास तकरीबन 46% हिस्सेदारी है और 25% हिस्सेदारी Amul के पास है। दोस्तों, हम आगे बढ़ें, कंपनी के बारे में चर्चा करें उससे पहले आप सभी से एक अनुरोध रहेगा कि आप इस वीडियो को और हमारे इस इन्वेस्टमेंट मंत्रा चैनल को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, दूसरे नए इन्वेस्टर के साथ। दोस्तों, कंपनी के बारे में चर्चा करें उससे पहले आपको बताना चाहेंगे, FrontPage में आप हमारी स्टॉक एडवाइजरी की service power my portfolio avail कर सकते हैं। सिर्फ 99 रुपीज़ पर मंथ की फी पे करके आप ये सर्विस ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो दोस्तों, आज की जो कंपनी है, इस कंपनी का नाम है Kaira Can Company लिमिटेड। दोस्तों, टीन के प्रोडक्ट बनाने वाली एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। इस कंपनी को हमने सितंबर के महीने में हमारे यूट्यूब और FrontPage चैनल मेंबर को 1600 के भाव पे रिकमेंड किया था और वहां से एक महीने के अंदर ही शेयर ने तकरीबन 3500 का हाई भी लगाया। हमारे सारे के सारे टारगेट भी अचीव हुए। वहां से फिर से करेक्शन में आपको ये कंपनी तकरीबन 2100 के लेवल के आसपास मिल रही है और अपने सेगमेंट की बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। भारत की सबसे बड़ी डेयरी कंपनी Amul भी इस कंपनी में बड़ा हिस्सा रखती है और Amul इस कंपनी का एक बहुत बड़ा क्लाइंट भी है। तो चर्चा करते हैं Kaira Can लिमिटेड कंपनी के बारे में। दोस्तों, अपने सेगमेंट की बहुत ही पुरानी कंपनी है, 1962 से ये कंपनी कार्यरत है और Amul के रिक्वायरमेंट को कैटर करने के लिए ही इस कंपनी का गठन हुआ था और one of the largest tin के प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनी है। कंपनी टीन के प्रोडक्ट के अलावा शुगर कोन बनाने का भी बिजनेस रखती है। जो आइसक्रीम में जो शुगर कोन होते हैं वो भी ये कंपनी बनाती है। और दोस्तों, Amul सबसे बड़ी भारत की आइसक्रीम की भी कंपनी है, तो एक बहुत ही बड़ा क्लाइंट है Amul इस कंपनी का और वहां से आगे भी कंपनी को बेहतरीन बिजनेस मिलता रहेगा। कंपनी कई प्रकार के टीन के प्रोडक्ट बनाने का काम करती है और इनके रिक्वायरमेंट अगर आप देखें तो पैकेज फूड में टीन के प्रोडक्ट काम आते हैं, रेडी टू ईट फूड में, vegetable, fruit and pulps, juice, pickles, dairy product और अगर आप देखें डिओड्रेंट जैसे सेगमेंट में भी पैकेजिंग में टीन के प्रोडक्ट का यूज होता है।
तो एक बहुत ही डाइवर्सिफाई एंड यूजर एप्लीकेशन है टीन के प्रोडक्ट की, और यहाँ से और भी ज़्यादा टीन का अगर आप देखें रिक्वायरमेंट बना रहेगा, क्योंकि एक रिसाइकेबल मटेरियल होता है टीन का। दोस्तों कंपनी के पास तकरीबन 20 करोड़ कैन पर एनम बनाने की कैपेसिटी, तो एक बहुत ही बड़ा कंपनी के पास कैपेसिटी है, और तकरीबन कंपनी के पास 15 करोड़ शुगर कोन बनाने की कैपेसिटी है आइसक्रीम के लिए। और दोस्तों Amul इस कंपनी का सबसे बड़ा क्लाइंट है। Amul का तकरीबन 95% टीन का रिक्वायरमेंट यही कंपनी फुलफिल करती है, और Amul का एक बहुत बड़ा अगर आप देखें आइसक्रीम का भी जो शुगर कोन होता है उसका रिक्वायरमेंट भी ये कंपनी ही फुलफिल करती है। तकरीबन कायरा कैन का 70% रेवेन्यू Amul से ही आता है। इसके अलावा भी कई सारी दूसरी एफएमसीजी कंपनी को ये कंपनी अपने प्रोडक्ट सप्लाई करती है। चर्चा करते हैं कंपनी के प्रोडक्ट बास्केट के बारे में। दोस्तों कई प्रकार के टीन के प्रोडक्ट ये कंपनी बनाने का काम करती है, जिसका कई सारे एप्लीकेशन में यूजेज होता है। घी के अगर आप देखें पैकेजिंग में टीन के प्रोडक्ट यूज होते हैं, Amul यहाँ पे भी अपना प्रेजेंस रखता है। इसके अलावा गोवर्धन और दूसरी भी कई सारी अगर आप देखें डेयरी की कंपनियां घी के प्रोडक्ट बनाती है, और वहाँ पे ये अगर आप देखें टीन का पैकेजिंग यूज होता है। उसके बाद Amul कूल नाम का एक जाना माना Amul का ब्रांड है, और वहाँ पे भी पैकेजिंग में इस कंपनी के ये टीन के कैन यूज होते हैं। इसके अलावा Amul स्वीट में भी अपना बिजनेस रखता है, और वहाँ पे भी स्वीट पैकेजिंग में कंपनी अपने प्रोडक्ट सप्लाई करती है प्रोसेस फूड के लिए। और दूसरे भी अगर आप देखें कई सारे एप्लीकेशन में टीन के कैन काम आते हैं, जहां पे कायरा कैन के पास बेहतरीन डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। दोस्तों रिसेंटली ही कंपनी ने अगर आप देखें पेपर प्रिंटेड शीट में भी अपने बिजनेस को एक्सपांड किया है। जो आइसक्रीम के ऊपर पैकेजिंग के लिए ये प्रिंटेड शीट यूज होती है, वहां पे कंपनी ने रिसेंटली अपनी कैपेसिटी लगाई है, तो वहां से भी फ्यूचर में कंट्रीब्यूशन आ सकता है। और इसके अलावा कंपनी अलग अलग प्रकार के शुगर कॉर्न भी बनाने का काम करती है आइसक्रीम के लिए। तो एक बेहतरीन कंपनी के पास प्रोडक्ट बास्केट है और एक बहुत ही बड़ा क्लाइंट भी कंपनी के लिए फ्यूचर में भी कंटिन्यूसली ग्रोथ लाता रहेगा। तो आने वाले समय के अंदर इस कंपनी के लिए कहां कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तकरीबन 50 साल पुरानी कंपनी है, तो कंपनी के पास बेहतरीन एक्सपीरियंस है अपने इंडस्ट्री का, और भारत की सबसे बड़ी डेयरी कंपनी Amul इस कंपनी का सबसे बड़ा क्लाइंट है, तो उसका फायदा कंपनी को मिलता है। इसके अलावा कई सारे बड़े बड़े अगर आप देखें डेयरी की कंपनियां, फूड प्रोडक्शन कंपनियां और एफएमसीजी कंपनी को भी कंपनी अपने प्रोडक्ट सप्लाई करती है। तो कंपनी के पास अच्छा खासा डाइवर्सिफाई क्लाइंट बेस है। ज़्यादातर कंपनी का रेवेन्यू Amul से ही आता है और Amul अपने सेगमेंट की मार्केट लीडर कंपनी है। और दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कंपनी ने रिसेंटली ही एक एक्सपांशन किया है। एफ वाई ट्वेंटी वन में कंपनी ने पेपर स्लीव जो आइसक्रीम कोन के आसपास लगता है उसके लिए ये एक्सपांशन किया है। Amul के जो आइसक्रीम कोन के शुगर केन कोन होते हैं वो तो ये कंपनी बनाती है, अब उसके लिए अगर देखें पैकेजिंग भी ये कंपनी करके देगी। और दोस्तों पिछले 2 साल अगर आप देखें कोविड के कारण आइसक्रीम बिजनेस पे बड़ा इंपैक्ट आया था, बट इस साल समर में आइसक्रीम का बिजनेस बहुत ही बड़े स्तर पे बाउंस बैक कर सकता है। और अगर आइसक्रीम का बिजनेस ग्रो करता है तो इस कंपनी का जो शुगर कोन का वर्टिकल है वहां पे भी वॉल्यूम ग्रोथ आ सकता है। तो यहाँ पे अच्छा खासा इस साल आइसक्रीम का शुगर कोन का बिजनेस कंपनी के लिए ग्रोथ ला सकता है। इसके अलावा जो इनका टीन का बिजनेस है वो तो कंटिन्यूसली स्टेबल ग्रोथ आगे भी कंपनी के लिए लाता रहेगा।
और कंपनी ने कुछ नए अगर आप देखें इक्विपमेंट भी लगाए हैं और कंपनी ने अपने एफिशिएंसी को भी और ज़्यादा बढ़ाने के लिए कुछ नई मशीनरी भी लगाई है, तो उसका फ़ायदा भी आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया, Amul Gujarat cooperative milk marketing federation, इसके नाम से भी ये कंपनी जानी जाती है, वो इस कंपनी में तकरीबन 25% स्टेक रखती है। तो एक बहुत बड़ा Amul का भी कंपनी में स्टेक है और Amul का एक बैकवर्ड अगर आप देखें इस कंपनी को इंटीग्रेशन मान सकते हैं। ज़्यादातर जो Amul का पैकेजिंग का रिक्वायरमेंट है टीन या शुगर कोन, वो यही कंपनी फुलफिल करती है। तो इनडायरेक्टली अगर आप देखें Amul की ग्रोथ में पार्टिसिपेट करने में ये एक छोटी कंपनी आपको मदद रूप कर सकती है। छोटा बट बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, लिक्विडिटी कम है इस कंपनी में, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। इसलिए जनरली हम इस कंपनी को रिकमेंड नहीं करते हैं, बट क्योंकि रिसेंटली मार्केट में करेक्शन चल रहा है और ऐसे करेक्शन में आपको ऐसी लो लिक्विड कंपनियां बहुत ही नीचे के लेवल पे भी मिल सकती है, इसलिए हम ये कंपनी करंटली आपको रिकमेंड कर रहे हैं। पहले हमारे यूट्यूब और FrontPage चैनल को हमने रिकमेंड किया भी हुआ है और उनके टारगेट भी अचीव हो गए, फिर से एक अच्छे लेवल पे मिल रही है। तो यहाँ से आपको 1900 से 2100 की रेंज में इस कंपनी में निवेश करना है। छोटी कंपनी है, लिक्विडिटी कम है, तो बड़ा निवेश आप इस कंपनी में नहीं कर सकते हैं। छोटा आप निवेश कर सकते हैं, 5, 10, 15 शेयर आप चाहें तो इस कंपनी में खरीद सकते हैं और आपको 1 से 1.5 साल के लिए बने रहना है। तो यहाँ से ये कंपनी आपको तकरीबन 3100 का लेवल या उससे भी ऊपर का लेवल दिखा सकती है आने वाले 8 से 12 महीने के अंदर। लो वॉल्यूम शेयर है, बीएसई पे एवरेज डेली वॉल्यूम इस कंपनी में तकरीबन 310 शेयर का ही होता है। तो ये बात ध्यान में रखिए, आपको कायरा कैन में अपना निवेश करना है। तो दोस्तों एक बहुत ही अननोन कंपनी है, एक बहुत ही बड़े अगर आप देखें ग्रुप में से कंपनी आती है, Amul इस कंपनी का बहुत बड़ा क्लाइंट है। तो एक बेहतरीन कंपनी है कायरा कैन और टीन यहाँ से पैकेजिंग में एक बहुत ही बड़ा मार्केट शेयर गेन कर सकता है। रिसाइकेबल मटेरियल होता है टीन, इको फ्रेंडली मटेरियल होता है। कई बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां भी अब इको फ्रेंडली पैकेजिंग तरफ अपने बिजनेस को लेके जाने वाली है। तो वहाँ पे Amul भी ज़्यादा से ज़्यादा टीन पैकेजिंग में अपने बिजनेस को लेके जा सकती है, तो वहाँ पे भी कंपनी के लिए वॉल्यूम ग्रोथ भी आ सकती है। तो कायरा कैन दोस्तों कंपनी को अपने वॉचेस में रखिए और मौका मिलने पे इसमें आप निवेश कर सकते हैं। लो लिक्विड शेयर है, मार्केट करेक्शन में और भी नीचे आ सकता है, ये बात ध्यान में रखिए, आप अपना निवेश कीजिएगा। दोस्तों इसके साथ साथ आपको बताना चाहेंगे FrontPage में हमने एक लर्निंग कोर्स भी तैयार किया है, Learn To Earn, कैसे आप इक्विटी मार्केट से बड़ी वेल्थ बना सकते हैं, उसके ऊपर हमने ये एक वीडियो कोर्स आपके लिए तैयार किया है। सिर्फ 249 के प्राइस में आप ये कोर्स ले सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दोस्तों एक बेहतरीन अननोन कंपनी है कायरा कैन, तो अनुरोध रहेगा वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक दीजिए, कमेंट में बताइए ऐसी कोई अननोन कंपनी अगर आपके जहन में हो। और इसके साथ साथ अनुरोध रहेगा इन्वेस्टमेंट मंत्रा चैनल को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, दूसरे नए इन्वेस्टर के साथ। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you for watching.